दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो पिछले वर्षों में टीटी के एग्जाम में पूछे गए थे। साथ ही साथ इनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की भी चर्चा हम लोग करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा ध्यान से और अंत तक देखिएगा, तभी आपको बातें समझ में आएंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम ऐसी आगे वीडियो लेके आते रहेंगे। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके साथ में जो बेल आइकन आता है उसको भी आप प्रेस कर दीजिएगा। चलिए सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? ये आपकी UPTET 2013 में पूछा गया था कि आपको जब कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए तो हमने आपको पहले भी बताया था कि सबसे पहले आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िएगा कि पूछा क्या जा रहा है। एक शिक्षक के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, यानी कि जो चारों ऑप्शन है ये तो इनमें से आपको सिलेक्ट करना है कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या होना चाहिए शिक्षक के लिए। पहला ऑप्शन है कक्षा में अनुशासन बनाए रखना, दूसरा ऑप्शन है कक्षा में समान समयानुवर्ती होना यानी समय पर पहुंचना, और तीसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों की कठिनाई को दूर करना, और चौथा ऑप्शन है एक सुवक्ता होना। तो देखिए शिक्षक के लिए अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये चारों ऑप्शन जो है ये सही है। चारों ऑप्शन के जो गुण बताए गए हैं शिक्षक में होने चाहिए, लेकिन इसमें पूछा गया है कि सबसे महत्वपूर्ण क्या है, तो यहाँ चारों ऑप्शन में सबसे महत्वपूर्ण होगा विद्यार्थियों की कठिनाई को दूर करना, यानी कि जो तीसरा ऑप्शन है ये सही होगा। और ये क्यों सही होगा कि देखिए अगर आप जो विद्यार्थियों की कठिनाई को दूर नहीं कर पा रहे हैं तो आप कक्षा में कितना भी अनुशासन बना के रख रहे हैं, कक्षा में कितने भी समय पे आप पहुंच रहे हैं, अच्छे सुवक्ता हैं, और तब अगर आप कठिनाई को दूर नहीं कर पा रहे हैं तो आपका जो शिक्षण का जो उद्देश्य है उसकी प्राप्ति नहीं हो पाएगी। तो जो है सबसे मेन इम्पॉर्टेंट क्या है कि विद्यार्थियों की कठिनाई को दूर करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप एक अति सक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, UPTET 2016 में पूछा गया था कि अगर आपकी कक्षा में कोई एक अति सक्रिय बालक है तो आप उसको सही दिशा में कैसे लाएंगे। चलिए इसका ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है इसका, उसे पहली पंक्ति में बैठाएंगे तथा उस पर कड़ी नज़र रखेंगे। दूसरा ऑप्शन है उसे कक्षा में कोने में बैठने की जगह निर्धारित करेंगे। तीसरा ऑप्शन है उसे श्यामपट्ट आदि साफ करने का काम देंगे। और चौथा ऑप्शन है कक्षा के कार्यों का नेतृत्व प्रदान करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या है कि जो है क्वेश्चन है कि आप एक अतिसक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे। तो देखिए जो अतिसक्रिय बालक होते हैं वो कक्षा में अगर आप उनको किसी पहली पंक्ति में या किसी निश्चित स्थान पर बैठा देंगे तो उससे उसका हल नहीं निकलेगा। उसके अंदर जो अति अति सक्रियपन है वो कहीं ना कहीं आपसे छिप कर या आपकी जो है निगाहों से बचकर उसे करने का प्रयास करेगा। कहने का मतलब है कि उसका पढ़ने में मन नहीं लगेगा।
और अगर आप उसे जो है कोई कार्य देते हैं, यानी कि इसमें चारों ऑप्शन में जो सबसे सटीक आंसर होगा वो कक्षा के कार्यों का नेतृत्व प्रदान करके, यानी कि चौथा ऑप्शन सही होगा। तो आप अगर जैसे मॉनिटर चुना जाता है, अगर कोई आपके क्लास में आपकी कक्षा में सबसे ज़्यादा सक्रिय बालक है तो आप उसे मॉनिटर चुन सकते हैं, आप उसे पूरी कक्षा का नेतृत्व प्रदान कर सकते हैं। उससे क्या होगा, सबसे पहले तो बालक में जो है सामाजिक गुण का विकास होगा, सभी छात्रों को एक साथ लेके चलेगा और बालक जो है इन्हीं कामों में जो है व्यस्त रहेगा। तो उससे क्या है कि वो जो उसका सक्रियपन है वो समाप्त हो जाएगा, यानी कि वो जो है इन्हीं एक्टिविटी में लगा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों की अभिवृत्ति साधारणतः आधारित होती है। कहने का मतलब है कि अलग-अलग समाज के जो समूह के लोग होते हैं उनके प्रति बच्चों का व्यवहार कैसा होता है, ये किस पर आधारित होता है। ऑप्शन है उनके अभिभावकों के चित्तवृत्ति पर, दूसरा ऑप्शन है उनमें समकक्षियों की अभिवृत्ति पर, या तीसरा ऑप्शन है दूरदर्शन के प्रभाव पर, यानी जो टेलीविज़न में बच्चे देखते हैं उनका, और चौथा ऑप्शन है उनके सहोदरों की अभिवृत्ति पर, यानी उनके जो सहपाठी हैं उनके जो है अभिवृत्ति पे। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि पृथक पृथक समजातीय समूह के व्यक्तियों के प्रति, यानी कि जो अलग-अलग समाज में व्यक्ति हैं उनके प्रति बच्चे का जो व्यवहार है, उनके प्रति बच्चे का जो सोच है, ये किस पर निर्भर करता है। तो इसके लिए जो सबसे सटीक आंसर होगा चारों में कि उनके अभिभावकों की चित्रवृत्ति पर, यानी कि जो बच्चा जो अपने अभिभावक से, अपने माता-पिता से, अपने परिवार से जिस प्रकार से देखता है, अनुकरण करता है, उसी प्रकार से वह समाज के लोगों के प्रति जो है व्यवहार करता है। तो जैसे कहा भी जाता है कि जो परिवार होता है वो बच्चे की प्रथम पाठशाला होती है। तो जो कुछ भी, क्योंकि बाल्यावस्था में बच्चा जो है ज़्यादातर अनुकरण से सीखता है, वह तो या तो शिक्षक का अनुकरण करता है या तो अपने माता-पिता का अनुकरण करता है। तो जो है सबसे पहले जो उसकी अभिवृत्ति पर जो छाप पड़ती है बच्चे के, वो उसके अभिभावकों की पड़ती है। तो यानी कि समाज के जो लोगों के प्रति उसकी जो भावना होगी, उसका जो व्यवहार होगा बच्चे का, उसके अभिभावकों से सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा। तो इसका फर्स्ट आंसर सही है। UPTET 2013 में पूछा गया था। देखिए दोस्तों, अगर इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे आपके शिक्षा मनोविज्ञान में ज़रूर पूछे जाएंगे तो सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िए और उसको समझने का प्रयास करिए कि पूछा क्या गया है। कभी और क्योंकि मनोविज्ञान आप जो है पढ़ रहे हैं, मनोविज्ञान का पेपर सॉल्व कर रहे हैं, तो इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन जो होते हैं, ऑप्शन जो चारों होते हैं सभी सही होते हैं, लेकिन उनमें आपको सबसे सटीक आंसर ढूंढना होता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? आपको बताना है कि जैसे कौन सा सही नहीं है। पहला है सीखने का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत थॉर्नडाइक का, तो ये सही है, हम लोगों ने पिछले वीडियो में भी इसका अध्ययन किया था। दूसरा है सीखने का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत वी एफ स्किनर ने दिया था, ये भी सही है। तीसरा है सीखने का क्लासिकल सिद्धांत पावलोव ने दिया था, ये भी सही है। तो फोर्थ ऑप्शन बचता है कि जो सीखने का समग्र सिद्धांत था, सीखने का समग्र सिद्धांत ये हल ने नहीं दिया था। सीखने का समग्र सिद्धांत जिसे हम लोग सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत भी कहते हैं, इसे गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिकों ने दिया था, जिसमें कोहलर का नाम प्रमुख है। तो सीखने का जो समग्र सिद्धांत था वो गेस्टाल्टवादियों का था, जिसे हम लोग सूझ का सिद्धांत के नाम से जानते थे। तो इसमें निम्न में कौन सा युग्म सही नहीं है, तो इसमें चौथा ऑप्शन होगा सीखने का समग्र सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इनमें से किनका नाम सुजन शास्त्र के पिता से जुड़ा हुआ है? इसमें चार ऑप्शन है, क्रो एंड क्रो, दूसरा गाल्टन, तीसरा रास और चौथा वुडवर्थ। तो देखिए सुजन शास्त्र जो है, सुजनन शास्त्र ये क्या है कि जीव सांख्यिकी जो है एक चैप्टर होता है मनोविज्ञान में, जिसमें जीवधारियों से संबंधित संख्या का विज्ञान जो है निकाला जाता है। तो इसके जो प्रतिपादक थे सबसे पहले गाल्टन ने इसके बारे में फ्रांसिस गाल्टन ने बताया था। तो फ्रांसिस गाल्टन को सुजनन शास्त्र का पिता कहा जाता है और इन्होंने जीव सांख्यिकी से संबंधित यानी सुजनन शास्त्र से संबंधित दो नियम भी सबसे पहले बताए थे। तो ये क्वेश्चन जो है आपके टीईटी 2013 में पूछा गया था। ये क्वेश्चन नंबर चार से लेकर क्वेश्चन नंबर नौ तक जितने हैं सभी टीईटी 2013 के प्रश्न हैं। तो जो है बहुत इंपॉर्टेंट है सुजनन शास्त्र के पिता यानी जीव सांख्यिकी भी कभी-कभी ऑप्शन में आता है, तो जीव सांख्यिकी या सुजनन शास्त्र के पिता जो है फ्रांसिस गाल्टन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है? ऑप्शन है क्रेस्मर ने, दूसरा है युंग ने, तीसरा है कैनन ने और चौथा है स्पेंजर ने। तो देखिए व्यक्तित्व का जो विभिन्न प्रकार बताया गया था इन चारों ने अलग-अलग बताया था। तो इसमें पूछा है ग्रंथियों के आधार पर किसने बताया था, तो ग्रंथियों के आधार पर कैनन ने बताया था। इसका जो है तीसरा ऑप्शन सही होगा, ग्रंथियों के आधार पर। और देखिए क्रेस्मर ने बताया था शरीर रचना के आधार पर। ध्यान से सुन लीजिएगा, अगर आपको कहीं लिखना हो तो लिख भी लीजिए, कभी-कभी पूछा भी जाता है। जैसे यहाँ ग्रंथियों के बारे के आधार पर पूछा गया है, वैसे जो है पूछा जाता है कि शरीर रचना के आधार पर किसने जो है व्यक्तित्व को बांटा था, तो क्रेस्मर ने बांटा था। इन्होंने तीन आधार बताए थे, एक लंब काय, दूसरा सुडोल काय और तीसरा गोल काय। उसी प्रकार जो है जुंग ने सामाजिक दृष्टिकोण के आधार पर तीन भाग में बांटा था व्यक्तित्व को, एक अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। और उसी प्रकार देखेंगे स्पेंजर ने जो है मूल्यों के आधार पर बांटा था जो है व्यक्तित्व को, जिसमें से धार्मिक, राजनीतिक, सामाजिक, सैद्धांतिक अनेक प्रकार के मूल्य बताए थे। लेकिन ग्रंथियों के आधार पर पूछा गया है तो ग्रंथियों के आधार पर जो राइट आंसर होगा होगा कैनन ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? ये जो है क्वेश्चन का सीधा सीधा परिभाषा पूछी गई है सृजनात्मकता की, कि सृजना-, सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, यह किसका कथन है? तो इसको जो है क्रो एंड क्रो ने कहा था, यानी कि चौथा ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न से किस अवस्था से संबंधित है? यानी कि बालकों में जो विद्रोह की भावना पाई जाती है किसी समाज के प्रति या किसी विशिष्ट व्यक्ति के प्रति, यानी कि जो बालक करना चाह रहा है अगर उससे करने से जो भी रोक रहा है, चाहे वो व्यक्ति हो, चाहे वो समाज हो, चाहे उसका परिवार हो, तो उसके प्रति बालकों में विद्रोह की भावना पाई जाती है, किस अवस्था में होती है? पहला ऑप्शन है बाल्या, दूसरा ऑप्शन है शैशवावस्था, तीसरा ऑप्शन है पूर्व किशोरावस्था और चौथा ऑप्शन है मध्य किशोरावस्था। तो यहाँ पे देखिए जो विद्रोह की भावना, उसको हल ने कहा भी था कि जो है तूफान की अवस्था या फिर विद्रोह की अवस्था, तो ये पूर्व किशोरावस्था होगा यहाँ पे आंसर, जो 12 से 14 वर्ष तक की अवस्था को पूर्व किशोरावस्था वर्ष माना जाता है। तो विद्रोह की भावना सबसे ज़्यादा जो प्रबल होती है वो पूर्व किशोरावस्था में होती है, यानी कि बच्चा जो भी, क्योंकि उस समय बालक का जो मस्तिष्क होता है उसमें तूफान की अवस्था होती है, वो, वो अस्थायित्व तो नहीं होता है, यानी बच्चा जो कुछ भी सोचता है वो सोच समझता है कि हम सही कर रहे हैं और वो किसी भी बातों को, किसी के बातों को मानता नहीं है। तो इसमें राइट आंसर जो होगा होगा पूर्व किशोरावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 6 से 14 आयु वर्ष वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क युवा अनिवार्य शिक्षा का अधिकार शामिल किया गया है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये शिक्षा मनोविज्ञान में भी पूछा जाता है, कभी कभी पर्यावरण वाले चैप्टर में भी पूछ लिया जाता है, क्योंकि ये सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न है। तो ये शिक्षा से जुड़ा हुआ है, इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान में भी पूछा जाता है। तो यहाँ दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि जो निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है ये जो है किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए है, यानी कि 6 से 14 वर्ष आपको रट लेना है, ऑप्शन में आपको एक क्वेश्चन तो यहीं से मिल जाएगा। और दूसरा इसने पूछा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान शामिल किया गया है। तो इसमें पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 26, दूसरा है अनुच्छेद 15, तीसरा है अनुच्छेद 45, चौथा है अनुच्छेद 21 ए। तो देखिए ये संविधान जो है संशोधन द्वारा लागू किया गया था, तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा अनुच्छेद 21 ए, यानी कि 21 ए आ में इसको शामिल किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्रेस्मर ने व्यक्तित्व को निम्न में से किस प्रमुख प्रकार में वर्गीकृत किया है? यूपीटीटी 2016 भी देखिए हमने ऊपर बता भी रहे थे कि क्रेस्मर ने जो है व्यक्तित्व को शरीर रचना के आधार पर तीन भागों में बांटा था, लंबकाय, सुडौलकाय और गोलकाय। यानी कि यहाँ पे जो राइट आंसर होगा चौथा, ये सभी। जो क्रेस्मर ने व्यक्तित्व को बांटा था शरीर रचना के आधार पर बांटा था, और ये तीनों ऑप्शन लंबकाय, सुडौलकाय और गोलकाय तीनों सही है, तो इसका उपरोक्त सभी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, टीएटी का उद्देश्य निम्न में से किसका मापन है? देखिए टीएटी एक जो परीक्षण होता है टीएटी, इसको हम लोग मनोविज्ञान वाले चैप्टर में पढ़े होंगे। तो इसमें देखिए हरियाणा टीटी और यूपी टीटी में भी पूछा गया है। तो टीएटी का उद्देश्य किसके मापन के लिए किया जाता है? पहला ऑप्शन है बौद्धिक क्षमता, दूसरा है अभिक्षमता, तीसरा है अभिवृत्ति और चौथा है मूल्यों के मापन के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा होगा अभिक्षमता के मापन के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, संघनन का सिद्धांत निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? संघनन का सिद्धांत देखेंगे हम लोग जो है शिक्षा मनोविज्ञान वाले चैप्टर में। ऑप्शन यहाँ दिया है कि अधिगम, दूसरा है प्रेरणा, तीसरा है स्मृति और चौथा है सृजनात्मकता। यानी कि संघनन का सिद्धांत जो है स्मृति से संबंधित है, जिसमें जो है मस्तिष्क में सूचनाओं के संचयन से संबंधित ये सिद्धांत है संघनन का सिद्धांत। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा होती होगा तीसरा। ये आपके यूपी टीटी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको जो है याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है तो इसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है ऊर्ध्व अंतरण, दूसरा है क्षैतिज अंतरण, तीसरा है द्विपार्श्विक अंतरण और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अधिगम अंतरण होता है यानी कि जो सीखने की योग्यता होती है उसका अंतरण यानी कि उसका स्थानांतरण होता है। जैसे हम लोग किसी एक हाथ से लिखना सीखते हैं और उसी के साथ साथ अगर दूसरे हाथ से भी लिखना सीख जाते हैं तो इसको अधिगम का अंतरण कहते हैं, यानी कि एक जगह सीखा गया ज्ञान का प्रयोग दूसरी जगह के पर करना। तो जो है अगर प्रशिक्षण का अंतरण हो रहा है दूसरे भाग में हो रहा है तो मानव शरीर के ही भाग में हो रहा है, मतलब दाएं भाग का अंतरण बाएं भाग में हो रहा है, तो इस प्रकार के अंतरण को द्विपार्श्विक अंतरण कहते हैं, यानी कि इसमें तीसरा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, गतिक कौशलों में अधिगम अक्षमता कहलाती है। देखिए गतिक कौशल होते हैं कि जैसे हम लोगों ने जो अधिगम अक्षमता वाला वीडियो अगर आपने ध्यान से देखा होगा उसमें हमने जितने भी अधिगम संबंधी विकार हैं सभी को बताया हुआ है। तो गतिक कौशलों में अधिगम अक्षमता की बात अगर होती है तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है डिस्फेजिया, दूसरा ऑप्शन है डिस्प्रेक्सिया, तीसरा है डिस्कैलकुलिया और चौथा है डिसलेक्सिया। तो देखिए डिस्क जिसमें चौथा ऑप्शन है डिसलेक्सिया, ये जो है पठन विकार है। डिस्कैलकुलिया जो है ये गणना संबंधी विकार है। तो इसमें पूछा क्या गया है कि गतिक कौशलों में अधिगम अक्षमता कहलाती है, तो इसका राइट आंसर होगा डिस्प्रेक्सिया, यानी कि दूसरा ऑप्शन इसमें सही है। तो गतिक कौशल क्या होते हैं कि जैसे मान लीजिए आप कोई कोई गतिमान चीज़ है उसको जो है आप पकड़ने में अच्छा सक्षम नहीं है। कोई भी गतिमान चीज़ है उसको आप पकड़ने में सक्षम नहीं है, आप उसको सीख नहीं पा रहे हैं, बार बार उसमें आपको बाधा उत्पन्न हो रही है, तो इस प्रकार के जो है कौशल को क्या कहेंगे, गतिक कौशलों में अधिगम की अक्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। इसमें खाली स्थान है, उसके बाद पूछा गया है कि के अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण हैं। मतलब कि इसमें खाली स्थान में भरना है हमें और उसके बताना है कि अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण हैं। पहला ऑप्शन है परिणामों की आशा करना, दूसरा ऑप्शन है समस्या की पहचान करना, तीसरा है समस्या को छोटे हिस्सों में बांटना और चौथा है संभावित युक्तियों को खोजना। तो देखिए, सबसे पहले एक समस्या समाधान से जुड़ा कभी कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसमें ज़्यादातर क्वेश्चन यही आता है कि समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण क्या हैं। तो सबसे पहले जान लीजिए कि समस्या समाधान अगर आपको किसी भी टॉपिक पे करना है तो सबसे पहले समस्या की पहचान की जाएगी। उसका जो सबसे पहला चरण होगा समस्या की पहचान करना, उसके बाद समस्या को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटना और फिर उसके बाद जो तीसरा चरण होगा संभावित युक्तियों को खोजना, यानी कि आपने उस समस्या को पहचाना है, उसकी क्या संभावित युक्ति हो सकती है उसको आप खोजेंगे, उस पर आप रिसर्च करेंगे। तो इसमें पूछा गया है कि इसमें से कौन सा समस्या समाधान की प्रक्रिया का चरण नहीं है, तो इसका पहला ऑप्शन सही होगा परिणामों की आशा करना। परिणामों की आशा करना समस्या समाधान की प्रक्रिया का कोई भी चरण नहीं है। हमने बताया कि इससे संबंधित कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं टीटी में, समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण से संबंधित। सबसे पहला चरण होगा समस्या की पहचान करना, सम, उसके बाद समस्या को छोटे-छोटे भागों में बांटना, फिर समस्या को जो संभावित युक्तियां हैं उसको खोजना। तो इसको याद रखिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, एक बच्चा कक्षा में प्रायः प्रश्न पूछता है, उचित रूप से इसका अर्थ क्या है? ऑप्शन है, ये देखिए सी टी टी 2011 में पूछा गया था कि अगर कोई बच्चा आपकी कक्षा में बार बार प्रश्न पूछता है तो इसका जो है अर्थ क्या है कि वह शरारती है, दूसरा है वह अधिक जिज्ञासु है, तीसरा है वह असामान्य है और चौथा वह प्रतिभाशाली है। तो देखिए, अगर कोई भी बच्चा आपसे बार बार क्लास में प्रश्न पूछता है तो इसका मतलब है कि वह अधिक जिज्ञासु है, यानी कि दूसरा ऑप्शन सही होगा कि जो है उसके सब्जेक्ट के प्रति या जो टॉपिक आप पढ़ा रहे हैं उसके प्रति बच्चे में जो है जिज्ञासा है, उसकी जानने की इच्छा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि अगर इस प्रकार से कोई बच्चा जो है आपसे कक्षा में बार बार प्रश्न पूछता है तो उसकी जो जिज्ञासा है, आपका जो कर्तव्य है आदर्श शिक्षक का कि उसकी जिज्ञासा को आप तुरंत सॉल्व करेंगे, यानी कि उसको टालेंगे नहीं कि जो है हम आपको बाद में बताएंगे ना उसको फिर डांटेंगे कि अभी तुम बैठ जाओ। इस प्रकार से कोई भी प्रश्न नहीं किया जाता, आपको बच्चे की जिज्ञासा को तुरंत जो है शांत करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देखेंगे, कि एक बच्चा प्रायः अपने सहपाठियों के साथ झगड़ता है, आप क्या करेंगे? CTET 2011 का प्रश्न है कि देखिए जो है कुछ व्यवहारिक प्रश्न भी पूछे जाते हैं शिक्षा मनोविज्ञान में। तो इस इस प्रकार के प्रश्नों को हमने बताया है कि आप जब भी सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे कि पूछा क्या गया है, उसके बाद ऑप्शन में देखेंगे कि कौन सबसे ज़्यादा सटीक आंसर है। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे कि एक बच्चा प्रायः अपने सहपाठियों के साथ झगड़ता है, तो आप क्या करेंगे? ऑप्शन है आप बच्चे को सज़ा देंगे, यानी कि आप बच्चे को दंड देंगे कोई, या फिर आप बच्चे को विद्यालय से निकाल देंगे। तीसरा ऑप्शन है आप कारण का पता लगाएंगे और उसे परामर्श देंगे, और चौथा ऑप्शन है कि आप उसके माता-पिता से बात करेंगे। तो देखिए अगर एक बच्चा है जो अपने सहपाठियों के साथ झगड़ता है तो सबसे इसका जो सटीक आंसर है इसमें चौथा कि आप जो है कारण का पता लगाएंगे और उसे जो है व्यक्तिगत रूप से परामर्श देंगे, यानी कि उसको सलाह देंगे कि ऐसा ना करे। या फिर सबसे पहले अगर आप कारण का पता लगाएंगे तो आपको पता चलेगा कि बच्चा इस प्रकार की जो है एक्टिविटी क्यों कर रहा है। अगर इन सबसे पहला चरण आपका यही होगा कि आप सबसे पहले कारण का पता लगाएंगे और उसे परामर्श देंगे। अगर उसके बाद भी बच्चे में ये जो है बात, ये एक्टिविटी उसकी सही नहीं होती है, तब उसके बाद आप उसके माता-पिता से बात करेंगे। लेकिन यहाँ पे सबसे पहला जो आपका ऑप्शन होगा वो होगा आप कारण का पता लगाएंगे और उसे परामर्श देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? CTET 2012 का क्वेश्चन है और जितने भी लोगों ने प्रशिक्षण प्राप्त किया है सभी ने पाठ्य योजना बनाई होगी। तो देखिए इसमें सबसे पहला ऑप्शन है योजना की दृढ़ता, यानी कि जो आपने पाठ्य योजना बनाई है उसकी दृढ़ता। दूसरा ऑप्शन है शिक्षार्थियों का ज्ञान, और तीसरा ऑप्शन है उद्देश्यों की स्पष्टता, और चौथा है शिक्षण का ज्ञान। तो देखिए कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो पाठ्य योजना में शामिल नहीं है? तो हम लोग देखेंगे कि इसका जो राइट आंसर है योजना की दृढ़ता। और क्यों है इसको हम बताते हैं कि जैसे हम लोगों ने जितनी पाठ्य योजना बनाई थी उसमें देखिए शिक्षार्थियों का ज्ञान यानी उनका पूर्व ज्ञान जरूर उसमें शामिल होता था। जो हम लोग प्रश्न प्रस्तावना का जो प्रश्न पूछते थे, उद्देश्य कथन निकलवाते थे, उससे क्या होता था कि जो है हम लोग बच्चे के पूर्व ज्ञान से जोड़कर कोई प्रश्न पूछते हैं और उसका जो है प्रकरण निकलवाते हैं। तो शिक्षार्थियों का ज्ञान जो है हम लोग की पाठ्य योजना में शामिल होता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे उद्देश्यों की स्पष्टता। हम लोग का एक निश्चित उद्देश्य होता है कि हम लोग किस लिए पाठ्य योजना तैयार कर रहे हैं, इसे पढ़ाने का उद्देश्य क्या है। और शिक्षण का ज्ञान, शिक्षण का ज्ञान बहुत ही इंपॉर्टेंट है पाठ्य योजना में कि आप जो भी पढ़ाते हैं उससे संबंधित ज्ञान आपको देना है, आपके पास नॉलेज होगा तभी आप अच्छे से उसका प्रेषण कर पाएंगे। तो इसमें जो है क्या है कि सिद्धांत पाठ्य योजना में शामिल नहीं है, तो ये फर्स्ट होगा योजना की दृढ़ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है CTET के या UPTET के लिए कि ये राजस्थान TET 2016 में हमें प्रश्न मिला है, लेकिन ये कई बार क्रियात्मक अनुसंधान से क्वेश्चन आ चुके हैं CTET और जो है UPTET में। जिसमें ऑप्शन है कि जो है नवीन ज्ञान का खोज, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य बताना है नवीन ज्ञान की खोज, दूसरा है शैक्षिक परिस्थितियों में व्यवहार विज्ञान का विकास, और तीसरा है विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना, और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो देखिए यहाँ पे जो क्रियात्मक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है वो है विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। यानी कि देखिए क्रियात्मक अनुसंधान जो या तो विद्यालय द्वारा किया जाता है या तो शिक्षक द्वारा या तो फिर जो विद्यालय का प्रबंधन होता है, प्रबंधक होता है, उसके द्वारा किया जाता है। तो जो देखिए क्रियात्मक अनुसंधान और मौलिक अनुसंधान में अंतर होता है। क्रियात्मक अनुसंधान जो है शिक्षक विद्यालय द्वारा किया जाता है शिक्षा प्रणाली में सुधार लाने के लिए, उसमें कैसे शिक्षा प्रणाली में सुधार लाया जाए उसमें अनुसंधान कार्य किया जाता है जिससे विद्यालय के शैक्षिक कार्य प्रणाली को सुधारा जा सके। तो जो है क्रियात्मक अनुसंधान से क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। और एक दूसरा होता है मौलिक अनुसंधान। मौलिक अनुसंधान प्राय जो है छात्रों द्वारा किया जाता है, जो शोध छात्र होते हैं वो करते हैं। तो क्रियात्मक और मौलिक में थोड़ा अंतर समझिएगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा, विद्यालय तथा कक्षा की कार्यों में प्रणाली में सुधार लाना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पाँच वर्ष के मोहन की मानसिक आयु आठ वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी है, यानी कि आईक्यू। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे सबसे पहले हमने बताया था कि जो बुद्धि लब्धि निकालने का जो सबसे पहला जो है परीक्षण साइमन और बिने ने किया था, इसकी खोज, और उन्होंने एक फार्मूला बताया था और एक चार्ट जो है विकसित किया था जिसके आधार पर किसी बच्चे की मानसिक आयु और उसकी जो है वास्तविक बुद्धि लब्धि कितनी है ज्ञात की जाती है। तो इसमें जो है सबसे पहले आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि आईक्यू यानी कि बुद्धि लब्धि निकालने का फार्मूला क्या होता है कि मानसिक आयु बटे में जो होता है वास्तविक आय और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। तो ये इसका फार्मूला होता है। तो आप यहाँ पे नि, निकाल लेंगे कि पाँच वर्ष जो है उसकी वास्तविक आयु है और जबकि उसकी मानसिक आयु जो यहाँ पे आठ वर्ष की है तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी। तो फार्मूला है कि आईक्यू यानी बुद्धि लब्धि बराबर होता है मानसिक आय बटे में वास्तविक आय और मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड। तो यहाँ पे अगर फार्मूले से हम लोग निकालेंगे तो 160 आएगा। और चार्ट में फिर हम लोग जो विनय द्वारा चार्ट था उसमें देखेंगे कि जो 130 के ऊपर वाले जितने आते हैं वो सभी प्रतिभाशाली बच्चे में आते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बुद्धि लब्धि निकालने का फार्मूला। और इस प्रकार से प्रश्न अब, अब तो फार्मूला कम ही पूछा जाता है, सीधा इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये बिने के परीक्षण से निकाला जाता है, तो इसको आप लोग अच्छे से याद कर लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिया करिए, इससे हमें पता चलता है आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो को तो अंत तक देखने के लिए आपका।